हेलो गाइस तो welcome to my YouTube channel Anisha Khan में। तो आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाला है कि जब भी हमारा कोई फ्रेंड हमें कुछ व्हाट्सएप पर कुछ भेजता है, एसएमएस करता है और बाद में वो डिलीट कर देता है उन मैसेज को, तो हम उन मैसेज को बाद में कैसे पढ़ पाएंगे, तो उसके लिए आज हम आपको एक बहुत बेहतरीन तरीका बताने वाले हैं जो हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला है गाइज़। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को भी share करें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं सीधे वीडियो की ओर। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर ये मोबाइल ओपन है, तो ये मोबाइल ओपन कर लेते हैं हम आपको बताने के लिए। तो आप देख पाएंगे कि हम अभी वर्तमान में चल रहा है सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया ऐप व्हाट्सएप चल रहा है। तो व्हाट्सएप में हमारी कई ऐसे दोस्त होते हैं जो हमें भेजने के बाद मैसेज को डिलीट कर दें। तो आपको उन delete message को किस प्रकार से पढ़ना है ये तो आज हम आपको एक ऐसी सेटिंग बताने वाले हैं जिसको आपको अप्लाई करना है और आपको अप्लाई करने के बाद आप उन सारे मैसेज को देख पाएंगे जो आपके दोस्त ने वो आपको भेजे थे। तो इसके लिए नॉर्मल आपको क्या करना है, अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है गाइस। तो मैंने अभी अपना व्हाट्सएप ओपन कर लिया है कि आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में से आपको जिसने भी मैसेज भेजा है और उसके बाद डिलीट कर दिया है तो आप कैसे देखेंगे। तो इसके लिए नॉर्मल आपको अपने व्हाट्सएप की थ्री डॉट आपको ऊपर दिख रहे होंगे कॉर्नर पर, तो आपको इन थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपनी सेटिंग ओपन करनी है। यहाँ आप चौथे नंबर पर देख पाएंगे चैट वाला ऑप्शन, जिस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आता है। इसमें आपको स्क्रॉल कर देना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करते हैं तो आपके सामने चैट बैकअप का ऑप्शन आता है, ट्रांसफ़र चैट का आता है और चैट हिस्ट्री का। तो गाइज आपके सामने ये चैट हिस्ट्री वाला ऑप्शन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। चैट हिस्ट्री यदि आप एक्सपोर्ट चैट एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और अचीव ऑल चैट्स यानी आपको पुरानी चैट्स वापस चाहिए है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। यदि सभी चैट को डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ थर्ड वाले ऑप्शन को और चौथे वाले ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। लेकिन अभी कंडीशन ये है कि आपको ये देखना है कि आपके फ्रेंड ने जो आपको मैसेज किए थे वो डिलीट कर दिए हैं। आपको पूरी चैट डिलीट नहीं करनी उसकी, उसका आपको केवल वो मैसेज देखने हैं जो उसने भेजने के बाद डिलीट कर दिए हैं। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि ये जितने प्रकार के मैसेज आपको व्हाट्सएप के थ्रू आते हैं ये सारे नोटिफिकेशन में इंक्लूड हो जाते हैं। यानी कि आपको यदि कोई भी कैंडिडेट जो आपके व्हाट्सएप नंबर पर सेव है या नहीं है और आपके व्हाट्सएप में कोई भी मैसेज करता है तो वो एक नोटिफिकेशन के रूप में आपके मोबाइल में आता है। अगर उस नोटिफिकेशन के रूप में जैसे ही आपके नंबर पे वो मैसेज आता है तो वो आपके व्हाट्सएप की स्टोरेज में स्टोर हो जाता है। वह नोटिफिकेशन एक चैट के रूप में आप उसे देख पाते हैं। तो उस नोटिफिकेशन को कैंडिडेट के द्वारा डिलीट कर देने के बाद आप दोबारा कैसे जान पाएंगे, इसके लिए नॉर्मल कोई बड़ी चीज़ नहीं है, आपको केवल नोटिफिकेशन को फोकस करना है। गाइज नोटिफिकेशन बड़ी समझने वाली चीज़ है जो आपको हर एप्लीकेशन में यूज़ देने वाली है कि आपको जो भी किसी के भी द्वारा डाटा भेजा जाता है वो एक नोटिफिकेशन के रूप में आता है और आपको वो चैट के रूप में देखने को मिल जाता है व्हाट्सएप के स्टोरेज पर जो सेव हो जाता है। इसका मतलब ये है कि नोटिफिकेशन की खुद की भी एक स्टोरेज होती है जहाँ पर जितने ऐप्स आपके मोबाइल में आपके द्वारा यूज किए जाते हैं सबका वहाँ पर स्टोरेज नोटिफिकेशन लिस्ट में होता रहता है, तो आपको पता चलता रहता है किस ऐप के थ्रू नोटिफिकेशन आया है। हालांकि आपने अगर ऐसा भी अप्लाई किया हुआ है कि आपने कुछ ऐप्स में नोटिफिकेशन आपने ऑन करके रखा, कुछ में ऐप ऑफ करके रखा है, तो फिर भी कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, क्योंकि नोटिफिकेशन की लिस्ट में कोई भी ऐप की नोटिफिकेशन चाहे ऑन हो चाहे ऑफ हो, वो सारी आपको नोटिफिकेशन की लिस्ट में ज़रूर दिखेंगी। तो आपको नॉर्मल कुछ नहीं करना है, आपको फिर से अपना बैक कर लेना है और आपको अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन कर लेनी है। तो आपको सेटिंग ओपन करने के लिए सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और ऊपर जो सबसे ऊपर सर्च बार का ऑप्शन आता है इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको गाइस नॉर्मली सर्च करना है नोटिफिकेशन। तो जैसे ही आप नोटिफिकेशन सर्च करते हैं तो यहाँ पर आपको वेट करना है और दो सेकंड बाद आप देख पाएंगे चार चौथे नंबर पर एक ऑप्शन आपके सामने शो होता है नोटिफिकेशन हिस्ट्री। तो गाइस इस, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस टाइप के ऑप्शन आ जाते हैं। तो अब आपको क्या करना है, सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा नोटिफिकेशन हिस्ट्री, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप देख पाएंगे यहाँ पर आपके WhatsApp, Paytm, YouTube, Truecaller, आपकी जो भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में इंस्टॉल है सभी की नोटिफिकेशन यहाँ पर शो होते हैं। अब आपको जिसकी भी नोटिफिकेशन देखने हैं आप उसके देख सकते हैं। अब जैसे कि आपके व्हाट्सएप में कुछ देर पहले कुछ मैसेज आए थे नोटिफिकेशन के रूप में और वो बाद में डिलीट कर दिए गए हैं, और यदि आप उनको देखना चाहते हैं तो नॉर्मल आपको व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन को यहाँ पर जो आपको एक फ़िल्टर दिख रहा है इस पर तीर का निशान बना है, इस पर आपको नॉर्मल क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने पूरी आपकी व्हाट्सएप की चैटिंग ओपन हो जाती है और आपको जो जो भी मैसेज किए गए हैं आपके फ्रेंड के द्वारा सभी शो हो जाते हैं। तो, तो गाइज़ ये आपको जो तरीका बताया गया है ये हंड्रेड परसेंट वर्किंग है गाइज़, तो आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आप ट्राई करते हैं तो हंड्रेड परसेंट आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी, आपको वो मैसेज सारे दिखेंगे जिनके लिए आप परेशान हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल लगा होगा। प्लीज़ अगर आपको थोड़ा भी हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को share करना बिल्कुल ना भूलें। तो इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो हम अक्सर लेकर आते रहते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.